हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ चिकन चाउमीन की recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है और यह बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले Boneless Chicken ले लेंगे। सो मैंने यहाँ 250 ग्राम Boneless Chicken लिया है। इसे हमें इस तरीके से छोटे पीसेस में कट कर लेना है, बहुत ज़्यादा बड़े पीसेस नहीं रखिएगा। अब इसे मैरिनेट कर लेती हूँ। सबसे पहले इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक, इसके बाद एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच विनेगर, आधा चम्मच सोया सॉस और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। कॉर्नफ्लोर काफ़ी पतला होता है, बहुत जल्दी पक जाता है। चिकन भी हल्के से क्रिस्पी बनते हैं, काफ़ी अच्छे लगते हैं खाने में। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे 15 से 30 मिनट के लिए ढककर साइड में रख देंगे। तो जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है तब तक आप सब्जियां चॉप करके रेडी कर सकते हैं। इसके बाद एक पैन में तीन से चार टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखिएगा। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें चिकन के पीसेस डाल देंगे और मीडियम हाई फ्लेम पर इन्हें तब तक पकाएंगे जब तक यह बाहर से हल्के ब्राउन ना हो जाएं। गैस की फ्लेम मीडियम हाई है तो इसे बीच बीच में ज़रूर चलाते रहिएगा ताकि जो चिकन है वो हर तरफ से अच्छे से पक जाए। स्टार्टिंग में तो इन्हें पलट पलट कर हर तरफ से अच्छे से पकाइएगा। अभी इसे हमें नाइन्टी परसेंट कुक करना है। बाकी जो बचे कुछ दस परसेंट कसर रह जाएगी वो हम सब्जियों के साथ पूरा पका लेंगे। तो लगभग चार से पाँच मिनट में चिकन अच्छे से पक गया है। अगर आप चिकन को धीमी आंच पकाएं तो चिकन बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देगा, इसलिए इसे मीडियम हाई फ्लेम पर चलाते हुए पकाइएगा। इस स्टेज पर आप चाहें तो चिकन को फुल्ली कुक करें और पैन से निकाल लें, उसके बाद सब्जियां पकाएं और चिकन को बाद में ऐड करें। सो मैंने चिकन को नाइन्टी परसेंट कुक किया। इस तरीके से आप कट करेंगे ना तो ये देखिए कितने आराम से अलग हो जा रहे हैं पीसेस, क्योंकि मैं चिकन के साथ ही में सब्जियां पकाने वाली हूँ। अब चिकन को ना इस तरीके से हम किनारे कर लेंगे और इसके सेंटर में एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। इसके साथ ही में जाएगी दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखिएगा और इन्हें एक बार इसे चला लेंगे और कुछ सेकंड के लिए पकने देंगे। ध्यान रखिएगा लहसुन को हमें ब्राउन नहीं करना है। अब इसमें जाएगा हरे प्याज का सफ़ेद हिस्सा, यह बिल्कुल ऑप्शनल है। एक लंबाई में कटा हुआ प्याज और एक लंबाई में कटी हुई शिमला मिर्च ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इन्हें एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। हमें सब्जियों को क्रंची रखना है, इसलिए गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और लगातार चलाते हुए पकाएंगे। इसे भी लगातार चलाते हुए एक मिनट के लिए पका लेंगे। जब भी आप चाउमीन बनाते हैं घर में तो सब्जियों को लंबाई में कट करिएगा, देखने में बहुत अच्छी लगती हैं चाउमीन के साथ। अब इसमें थोड़ा सा पत्ता गोभी ऐड करेंगे। इसे भी फटाफट से मिक्स करके एक मिनट के लिए पका लेंगे। और इसी साथ जो चिकन है वो भी अच्छे से पक चुका है। एक मिनट पका लेने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर दीजिएगा। अब इसमें उबला हुआ नूडल्स ऐड कर देंगे। नूडल्स को हमेशा नाइन्टी परसेंट ही उबालिएगा। ज़्यादा देर उबालने की वजह से जो नूडल्स है ना वो चिपचिपे हो जाते हैं। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक। ध्यान रखिएगा नूडल को उबालते समय नमक ऐड किया है। अब इसमें जाएगा एक चम्मच विनेगर, दो छोटे चम्मच सोया सॉस।
और इसमें एक चम्मच चिली सॉस ऐड करेंगे। अब गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इन सारी चीज़ों को फटाफट से मिक्स कर लेंगे। आपको तीखा पसंद है तो आप इसमें चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे हल्का स्पाइसी करने के लिए मैं इसमें दो चम्मच शेज़वान चटनी ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप लाइक करें तो ऐड करें, वरना स्किप कर सकते हैं। शेज़वान चटनी से ये जो नूडल्स है ये हल्के से स्पाइसी हो जाते हैं और कलर भी बहुत बढ़िया हो जाता है। बस इन सारी चीज़ों को लगा चलाते हुए दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस सारे सॉसेज और जो सब्जियां हैं वो नूडल्स अच्छे से मिक्स हो जाए, इतना ही पकाना है हमें। लास्ट में इसमें स्प्रिंग अनियंस डाल देंगे और गैस को बंद कर देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसी के साथ चिकन चाउमीन बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब इसे फटाफट से सर्व कर लेते हैं। इसे गर्मा गर्म सर्व करें, हर किसी को बहुत पसंद आएगा। बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है ये। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।